हेलो दोस्तों दोस्तों मैं एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel law with twins में स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम political science की वीडियोस को आगे बढ़ाएंगे, या आप कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ या indian polity भी बोल सकते हैं, उनकी वीडियोस को आगे बढ़ाएंगे और डिस्कस करेंगे कि what is constitutionalism, constitutionalism क्या होता है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था constitution क्या होता है, उसके मीनिंग डेफिनेशन पढ़े थे। आज की वीडियो में जानेंगे constitutionalism क्या होता है और इसमें और constitution में क्या फ़र्क है और क्या इंडिया में constitution है या constitutionalism है या दोनों ही हैं। तो आइए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले इंट्रोडक्शन के साथ टॉपिक की शुरुआत करते हैं। अगर मैं इस टॉपिक constitutionalism को इंट्रोड्यूस करने की बात करूं तो बेसिकली दो टर्म्स हम यूज़ करते हैं। एक तो constitution, there are basically two terms that we use, one is constitution and other one is constitutionalism. This both terms some people take them synonymous, दोनों टर्म को सेम मानते हैं पर दोनों सेम नहीं है, दोनों आपस में बहुत ज़्यादा डिफरेंट हैं। अगर मैं constitution की बात करूं तो हम लोगों को पता है कि ये एक डॉक्यूमेंट होता है, it is a document basically जो हमें बताता है कि एक कंट्री कैसे गवर्न होगी, कंट्री में कौन सी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी, कंट्री में गवर्नमेंट्स की पावर क्या होंगी, कंट्री में लोगों को राइट्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स क्या होंगे, ये सारा कुछ बताते हैं हमें कौन, constitution, जो एक डॉक्यूमेंट्स होता है। हमने constitution की वीडियो में अच्छे से इसको पढ़ा हुआ है, आप वहाँ जाके अच्छे से डिटेल में देख सकते हैं। वहीं पे अगर मैं constitutionalism की बात करूं तो ये क्या होता है ये हम अभी जानेंगे, थोड़ी देर के बाद जानेंगे। आप ये समझ लीजिए कि constitutionalism जहाँ भी होगा, जिस भी कंट्री में constitutionalism होगा, वहाँ के लोगों को फ्रीडम्स मिलेंगी, वहाँ के लोगों को राइट्स मिलेंगे ही मिलेंगे। और ये हुआ तो ये हुआ constitution हुआ तो फ्रीडम्स मिलेंगी नहीं मिलेंगी, राइट्स मिलेंगे नहीं मिलेंगे, ये पक्का नहीं है। बच्चों मेरी बात समझने की कोशिश करना, मैं क्या बोलना चाहता हूँ कि constitution होगा तो राइट्स मिलेंगे नहीं मिलेंगे, ड्यूटीज फ्रीडम्स मिलेंगी नहीं मिलेंगी, पक्का नहीं है। मिल भी सकती हैं, नहीं भी मिल सकती हैं। जब मिलेंगी जब मिलेंगी तो वो constitutionalism बन जाएगा। अभी बिल्कुल चिंता ना करें, रिलैक्स रहें, आगे आगे बढ़ेंगे, आप वो कंसेप्ट अच्छे से समझ आ जाएगा। थोड़ा सा टाइम दें और थोड़ा सा धैर्य रखें। तो बच्चों मैं ये बोल सकता हूँ, I can say that each country, her country, each country must have constitution. Her country में constitution तो होगा ही होगा, मैं ये बोल सकता हूँ। But each country need not to have constitutionalism. Her country के पास constitution तो होगा ही होगा, पर हर कंट्री के पास constitutionalism हो ये ज़रूरी नहीं है।
ये जरूरी नहीं है। जितनी भी कंट्रीज हैं उसमें constitution तो होगा ही होगा, पर हर कंट्री में constitutionalism हो ये बिल्कुल जरूरी नहीं है। constitutionalism होगा नहीं होगा, अगर कंट्री में constitution है तो constitutionalism होगा ऐसा बिल्कुल नहीं है। पर जब कंट्री में constitutionalism है तो उसमें constitution तो होगा होगा, मतलब constitution हर कंट्री का होता है, लेकिन constitutionalism हर कंट्री में नहीं होता। ये हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। आगे चलते हैं, मीनिंग देखते हैं constitutionalism होता क्या है। जैसे आगे बढ़ेंगे समझ आता जाएगा। फिलहाल मैंने आपको ये बताया कि दो टर्म्स यूज होती हैं, लोग इनको सेम मानते हैं पर ये सेम नहीं है। constitution तो डॉक्यूमेंट है जो हमें बताता है एक कंट्री गवर्न कैसे होगी, लेकिन अगर वही डॉक्यूमेंट लोगों को राइट्स दे, लोगों को फ्रीडम्स दे, तो वो constitutionalism बन जाता है। अर्थात constitutionalism का लिंक ये है कि constitutionalism जिस कंट्री में होगा वहाँ पे लोगों को राइट्स भी मिलेंगे, फ्रीडम्स भी मिलेंगी, लिबर्टीज भी मिलेंगी। हर कंट्री में constitution होता है पर हर कंट्री में constitutionalism हो यह जरूरी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसका मीनिंग के बारे में। तो स्टूडेंट्स, हमें अभी तक ये पता चल गया कि constitution और constitutionalism दोनों डिफरेंट टर्म्स हैं। हर कंट्री का constitution होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, पर constitutionalism होगा नहीं होगा ये डिपेंड करता है कुछ फैक्टर्स के ऊपर। अभी हम देखेंगे उसको। तो constitutionalism क्या होता है बेसिकली, ध्यान से देखिए। A constitution would have, would be said to have constitutionalism. एक देश में अगर constitution है तो उस देश में constitutionalism तब होगा जब वो constitution किसके बारे में बताएगा, when the constitution would incorporate the following concepts. कौन से concepts हैं? मतलब हर देश में constitution है और अगर उस देश का जो constitution है वो इन चीज़ों के बारे में बताएगा तो मतलब क्या होगा, वहाँ पे constitutionalism है। वो चीज़ें क्या क्या है? अ कंट्रोल्ड और लिमिटेड गवर्नमेंट। अगर किसी देश के संविधान ने उस देश में कंट्रोल्ड या लिमिटेड गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करी तो मतलब वहाँ पे क्या है, constitutionalism है। लिमिटेड गवर्नमेंट का मतलब क्या है, ये गवर्नमेंट परमानेंट नहीं है, ये गवर्नमेंट कुछ टाइम के लिए बनी है, अगर अच्छे से काम नहीं करेगी तो दोबारा से सत्ता में नहीं आएगी, जैसा कि इंडिया में है। पाँच साल के लिए गवर्नमेंट बनती है, अच्छा काम करेगी दोबारा से इलेक्शन होगा, दोबारा से वोट लोग डालेंगे, बुरा काम करेगी लोग वोट डालेंगे नहीं। अगर एक देश में लिमिटेड गवर्नमेंट है, कंट्रोल्ड गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को कंट्रोल किया जाता है, हमारे देश में भी गवर्नमेंट कंट्रोल होती है, जो भी कैबिनेट है या मिनिस्टर्स हैं वो एग्जी जो भी एग्जीक्यूटिव मिनिस्टर्स हैं वो सारे के सारे लेजिस्लेचर जरिए कंट्रोल किया जाता है उनको, हमारे देश में जो सेशन चलते हैं उनमें। तो जब एक देश में कंट्रोल्ड या लिमिटेड गवर्नमेंट होगी तो वहाँ पे क्या होगा बच्चों, constitutionalism पाया जाएगा। वहीं पे अगर एक देश में रूल ऑफ लॉ होगा, if the constitution of a country provides the rule of law, it means the country having the constitutionalism. Rule of law का मतलब क्या है कि कानून का शासन है। Everyone is below the law, everyone are equal before the law, no one is above the law, law is equal for everyone.
Whether he is rich और he is a poor, he is a prime minister, he is a peon, everyone are equal before the law. और देश में अगर रूल ऑफ लॉ हुआ तो समझ लेना उस देश के constitution में constitutionalism है। सेपरेशन ऑफ पावर्स, शक्तियों का विभाजन। अगर देश में सेपरेशन ऑफ पावर होगा, गवर्नमेंट के जो तीन ऑर्गन्स हैं, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, तीनों सेपरेट हैं, लॉ अलग बना रहा है, एग्जीक्यूटिव अलग अलग कोई ऑर्गन कर रहा है और इंटरप्रेट करने वाली जुडिशरी कोई अलग है। जब ऐसा होगा तो अगर constitution किसी कंट्री का ऐसा कोई सिस्टम देता है तो मतलब वहाँ पे constitutionalism है। प्रोहिबिशन ऑफ एक्सेसिव टैक्सेशन, अगर एक देश में एक्सेसिव टैक्स का प्रोहिबिशन है, लोगों के ऊपर ज़्यादा टैक्स नहीं पड़ रहा है, टैक्स को कंट्रोल किया गया है लॉ के जरिए, constitution ने टैक्सेस टैक्सेस को, एक्सेसिव टैक्सेस को प्रोहिबिट किया है, तो मतलब वहाँ पे constitutionalism है। Prohibition of arbitrary unlawful detention, अगर एक देश में एक देश का constitution किसी को आर्बिट्रेरली डिटेन होने से रोकता है, हम किसी को आर्बिट्रेरली डिटेन नहीं कर सकते, जैसा कि इंडिया में सिस्टम है, इंडिया में हम किसी को आर्बिट्रेरली डिटेन नहीं कर सकते। अगर हम किसी को डिटेन करते हैं तो हमें 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने उसको पेश करना पड़ता है। आर्टिकल 22 ऑफ द constitution ये बात बोलता है। तो मतलब ऐसी कंट्री में जब ऐसा सिस्टम होगा तो वहाँ पे क्या होगा, constitutionalism होगा। इंडिपेंडेंट जुडिशरी, अगर देश में जुडिशरी इंडिपेंडेंट होगी तो मतलब वहाँ पे constitutionalism होगा। Fundamental rights and liberties to individual, अगर लोगों को लिबर्टीज मिलेंगी, फंडामेंटल राइट्स मिलेंगे तो मतलब वहाँ पे constitutionalism होगा। डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल, अगर एक देश के इंडिविजुअल की डिग्निटी को मेंटेन किया जाता है, उनको महत्व दिया जाता है, तो मतलब वहाँ पे constitutionalism होगा। बच्चों बोलने का मतलब क्या हुआ, constitution तो हर कंट्री में होता है, constitution तो जर्मनी में भी था। कब? जब जर्मनी में अडोल्फ हिटलर हिटलर का शासन था, उस टाइम पर भी जर्मनी में constitution था, लेकिन वहाँ पे constitutionalism नहीं था। constitutionalism नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि जर्मनी में हिटलर के टाइम पर लोगों को राइट्स नहीं थे, लिबर्टीज नहीं थी, जुडिशरी इंडिपेंडेंट नहीं थी, अनलॉफुल डिटेंशन होती थी, एक्सेसिव टैक्सेशन लोगों से लिए जाते थे, सेपरेशन ऑफ पावर का सिस्टम था ही नहीं। हिटलर ने सारी पावर्स अपने हाथ में कंसंट्रेट करी थी, रूल ऑफ लॉ वहाँ पे था नहीं, लिमिटेड गवर्नमेंट वहाँ पे थी नहीं, वो सर्वे सर्वा था। बोलने का मतलब क्या हुआ, एक देश में constitution होगा ही होगा, पर constitutionalism तब होगा जब उस देश का constitution, उस देश का constitution देश में रूल ऑफ लॉ स्टैब्लिश करे, सेपरेशन ऑफ पावर स्टैब्लिश करे, लिमिटेड गवर्नमेंट स्टैब्लिश करे, लोगों को फंडामेंटल राइट्स दे, लोगों को फंडामेंटल ड्यूटीज दे, अनलॉफुल डिटेंशन को खत्म करे, जुडिशरी को इंडिपेंडेंट करे। अगर constitution ने ये सारे प्रोविजन उस देश में लेकर आ गए तो समझ लेना वो देश में constitutionalism है। नहीं तो constitution का तो सिंपल सा मतलब होता है एक डॉक्यूमेंट जो बताता है हमें कि गवर्नमेंट कैसे रन होगी, गवर्नमेंट क्या होगी। वो गवर्नमेंट चाहे जैसी मर्जी हो, बुरी हो अच्छी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, constitution तो बताएगा कि होती क्या है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट है कौन सी।
constitution तो बताएगा कि कंट्री रन कैसे होगी, चाहे बुरे तरीके से हो रही हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अडोल्फ हिटलर के टाइम पर भी constitution था, बेशक वहां पे ये सारी चीजें नहीं थी, पर constitution था। मतलब वहां constitution था बट constitutionalism नहीं था। मतलब ये हुआ कि अगर एक देश में constitution है तो जरूरी नहीं है वहां constitutionalism होगा, पर अगर एक देश में constitutionalism है तो वहां पे constitution तो होगा ही होगा। constitution तो हर देश का होता है। I hope आपको समझ आ रहा होगा। बच्चों को वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक अभी कर दें, लाइक में कंजूसी ना करें, आपका लाइक हमारे मोटिवेशन लेवल को ऊपर ले जाता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हज़ारों लाइक, लाखों लाइक हमारी वीडियोस पे किया करें। आपसे रिक्वेस्ट है, दोस्तों को बोला करें इस वीडियोस को लाइक लाइक जरूर करें। अगर आपको हमारे लेक्चर्स अच्छे से समझ आते हैं, आप हमें कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, आप हमें हौसला देना चाहते हैं, मोनेटरी रिलीफ देना चाहते हैं, तो आप हमारे गूगल पे नंबर, फ़ोन पे नंबर, पेटीएम नंबर nine eight two one nine eight two zero four six one पर आप हमें गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि आपको इन लेक्चर्स के नोट्स मिले सिंपल लैंग्वेज में, तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पर, हम आपको इसके नोट्स प्रोवाइड कराएंगे। बच्चों नोट्स पेड रहेंगे, लेकिन हाँ कोर्स जेन्युइन है, आप पे कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। सिंपल लैंग्वेज में नोट्स आपको मिल जाएंगे। अब बच्चों अगला जो टॉपिक है वो है कि क्या इंडिया में constitutionalism है, does India have the constitutionalism? तो आप लिखोगे कि yes, India does have the constitutionalism. Why? Because India, the Indian constitution which was enacted in 26 January 1950 provides the controlled government, provides the separation of power, provides the rule of law, provides for the prohibition of excessive taxation, provides for the uh, provides prohibition of unlawful detention, provides for the independent judiciary, provides for the fundamental rights and liberty of individual, and provides for the dignity of individuals. In India, there is constitutionalism because our constitution provides all these things which are necessary for the constitutionalism. तो बच्चों इसी के साथ ये लेक्चर यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे हमारे जो अदर जो हमारे हैंडल्स हैं हमारे सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर जाके जरूर फॉलो करें, वहाँ पर हम लेटेस्ट अपडेट डालते रहते हैं। टेलीग्राम के पेज का नाम है law with twins और इंस्टाग्राम पेज का नाम भी है law with twins. Thank you so much, keep supporting us.